Hello everyone, welcome to Nimisha smart cooking. आज मैं लेके आई हूँ राजस्थान की पॉपुलर सब्जी की वीडियो लेके आई हूँ। तो Gatte ki sabji हम बना लेंगे, बिना टमाटर के हम बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। कोई भी कप या कटोरी आप मेजरिंग के लिए ले लीजिएगा। उसमें डेढ़ कप हमें बेसन की ज़रूरत पड़ेगी और एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे। और उसके बाद में आधा टीस्पून गरम मसाला ऐड कर लेंगे, हींग ऐड कर लेंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे, यानी कि आधा टीस्पून ऐड कीजिएगा। दो टेबल स्पून दही ऐड कर लेंगे, एक टेबल स्पून कसूरी मेथी को थोड़ा साथ में क्रश करके ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को एक बारी मिक्स कर लीजिएगा और जितना जितना आपको पानी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपको पानी ऐड करना है। एक से दो टेबल स्पून की पानी की ज़रूरत पड़ेगी, उसका ज़्यादा आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसे ध्यान से ऐड कीजिएगा क्योंकि आपका अपना बेसन कम है ना, इसलिए आपको थोड़ा थोड़ा ही करके पानी ऐड करना है इसके अंदर। तो एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद में एक टीस्पून ऑयल आप हाथ में डाल दीजिएगा और उसके बाद में इसे एक बार फिर से गूंद लीजिएगा तो आपके हाथ में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। तो इस तरह से गूंद के में पाँच मिनट के इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। तब तक हम एक साइड में पानी गर्म करने के लिए रख लेंगे। तो इसे पाँच मिनट के लिए रख लेते हैं। तब पाँच मिनट हो चुका है, तभी इस हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा और उसके बाद में इसका इस तरह से थोड़ा सा लोई ले लेंगे हम, इसको लंबे में इस तरह से रोल कर लेंगे। थोड़ा पतले साइज़ में रखिएगा और उसके बाद में इसे प्लेट में रख लेते हैं। तो इसी तरह से सारे गट्टे हम रेडी कर लेंगे। एक साइड में हमने पानी गर्म करने रखा था तो भी अच्छे से बॉईल आ चुका है, तब इसे हमें डाल देंगे। पानी अच्छे से बॉईल आ जाए उसके बाद में आपको इसको ऐड करना है। पंद्रह मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे पका लीजिएगा, उसके बाद में आप इसे निकाल सकते हैं, है ना। हमारा हमारा गट्टा अच्छे से पक चुका है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। तो इसी तरह से आपको करना है। तो इस पानी को भी फेंकेंगे नहीं हम, इस ग्रेवी के लिए हम यूज़ करेंगे। तो इसे साइड में रख लेते हैं। और आधा कप मैंने दही ले लिया है, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून टेबल स्पून हमें Kashmiri red chilli powder add कर लेंगे, एक टेबल स्पून हमें धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे और एक टीस्पून हमें गरम मसाला, आधा टीस्पून हमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो दरदरा जैसा दिख रहा है ना वैसा नहीं दिखना चाहिए, एकदम स्मूथ हो जाए तब तक हम इसे कर लेते हैं। तभी आप देख सकते हैं अच्छे से हो चुका है, तो इसे एक साइड में रख लेते हैं। तो हमारे गट्टे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, तब इसे छोटे छोटे इस तरह से रोल में आप कट कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं हमारे कितना परफेक्ट अच्छे से अंदर तक कुक हो चुका है। तब एक कढ़ाई ले लेंगे और ऑयल डाल देंगे। ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा तो ये अच्छा लगता है सब्ज़ी खाने के लिए। एक इंच इतना मैंने दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर लिया है, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंग ऐड कर लेंगे, तेज़पत्ता ऐड कर लेते हैं, एक टीस्पून जीरा ऐड कर लेंगे। ये सारी चीज़ें चटक जाए उसके बाद में आधा टीस्पून हमें हींग ऐड कर लेना है। इन सारी चीज़ को लो फ्लेम पे भून लीजिएगा। और एक मीडियम साइज़ का प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया था तो उसे भी हम इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। अच्छे से इसे पका लेंगे।
फ्रेंड्स, आपको मेरे रेसिपीज़ कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताते रहिए। अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर सपोर्ट कीजिएगा। बाजू मुझे बेल आइकन उसे क्लिक करना ना भूलिएगा, उसमें ऑल वाला ऑप्शन क्लिक करना तो ये मेरे नई नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो मैं दो से तीन हरी मिर्ची को लंबे में चॉप करके उसे भी ऐड कर लिया था और एक टेबल टी स्पून हमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर लिया था। प्याज इस तरह से अच्छे से ब्राउनिश हो जाए, उसके बाद में जो हमने दही मिक्स करके रखी थी मसाला ये सब, तो इस तरह से हम मसाला सब मिक्स करके ऐड करोगे तो हमारी दही बिल्कुल नहीं फटेगी। तो हाई फ्लेम पे कर देंगे और एक बार इसे मिक्स कर लें, अच्छे से मिक्स करते रहिएगा जब तक एक बॉयल ना आ जाए तब तक इसे हमें मिक्स कर लेंगे। तो हमारी दही फटनी नहीं चाहिए, इसलिए हमें इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारा एक बॉयल आ चुका है। तब इसे ढक के हम लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे जब तक तेल इसमें से ऊपर इस तरह से ना आ जाए तब तक। तो आप देखते हैं इस तरह से अच्छे से मैंने इसे कर लिया है। जो हमने पानी बचा के रखा था ना, जब हमने गट्टे को बॉयल किया तो उस पानी को ऐड कर लेंगे। एक से डेढ़ कप पानी हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। तब इसे एक बार ही हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके अंदर भी चेक कर लीजिएगा, नमक हमने अभी डाला नहीं है तो हम नमक भी ऐड कर लेंगे इसके अंदर। और एक बॉयल आ जाए उसके बाद में जो गट्टा है हमारा तो उसे हमें इसके अंदर ऐड कर लेना है। तब इसे हमें पकने देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे कर दीजिएगा और 15 से 20 मिनट के इसे अच्छे से पकने दीजिए। गट्टे जो ये रस है सारे अच्छे से सोख ना कर ले, अच्छे सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के लिए मैं लो फ्लेम पे रख कर मैंने इसे पकने दिया था। अभी अच्छे से हो चुका है, इतना ग्रेवी इनफ है। ऊपर से थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे। हरा धनिया आपके पास है तो वो भी ऐड ज़रूर ऐड कीजिएगा, मेरे पास अभी नहीं था तो इसलिए मैंने नहीं ऐड किया है। तो ऐसी सब्ज़ी आप Gatte ki sabji ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको अच्छा लगेगा। चपाती फुलके पराठे के साथ एंजॉय कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Bye friend, thanks for watching and take care.